अस्लाम लेकूम कैसे है सब और उमीद है कि सब ठीक होंगे तो फ्रेंट्स आज पर जा रहा है अरविक हरीसा आई उसके लिए इंग्रेडिंट्स नूप कीजिए यहां रखा है वन टेब स्पून सॉल्ट वन टी स्पून मैं यूज़ करूंगे रेड चिली पाउडर और वन टेब स्पून रेड चिली फ्लेक्स है यहां पर कुछ ड्राइट मसारे हैं जिनमें मैं दो लोग एक हरी इलाची और यह हाफ ड्राइट लेमन है जो मैं यूज़ करूंगे और इसके साथ में यह एक बड़ी इलाची है और साथ में सिनमन स्टेक्स है इसके साथ में यहां पर काली मिर्च्छ सापुत गंदुम का दलिया यहां पर बिदो के लग दिया है और अबाउट 10-20 मिनिट्स हो रहे हैं इसको और क्योंकि यह पिछा हुआ है तो इ इसके साथ में यहां पर जाएगा वन टेबर स्पून के अराउंट यह लेसन है और एक अनियन इसके मैं इसमें दस कब पानी रख दिया है वाल यह तक्रीवन स्टीम होगे और इसमें अब सब से पहले हम अट करेंगे चिकन इसके अपर यह जो वाइट वाया है एक इसके इसके इसको रिमूब कर दें इसमें जा रहे हैं वजी टेवल्स कि साबद गर्ण मसाले स्मेट करेंगे मैं इस यहां पर तब तक पकाऊंगे जब तक मेरी चिकन टेंडर होती है और मसाला रेडी होता है मैं इस फ़ाम में पिसा हुआ दलिया जो है वो यूज करोंगी यह देख सकते हैं अके जी एक्सेसिव वाटर इसमें से निकाल लिया है मैंने और चिकन जो है वो टेंडर हो गई है यहां पर अब मैं इसमें एक्ट कर रही हूं वन बिग साइज टोमाटो और वो मैंने कट लगाया है और कुछ इसको हलका सा ग्राइंड किया है लाइटली जादा नहीं ग्रैंड किया चले अब इसको यहां पर अपना मसाला डेटी करते है इसका अब इसमें एड़ करते हैं बाकी के मसाले सॉल्ट और यहां पर एक चमिश कुटा हुआ मसाला कर मसाला जा रहा है जिसमें सुकर दनिया और कुमिन सीट से और बाकी की सारे इंड्रीटिंट से राए रोस्ट मसाला के तो अब इसको मिस करते हैं और यहां पर थोड़ा सा मसाला भूनेंगे अच्छ थे और इसके साथ काप में यहां पर और भी एड़ कहरी हूं मैं तो थी बाए फोर्ट काप जो है वो यहां पर यहां पर यूज हो रहे हैं जैसी मसाला रेडी होते है तो तो पर हम इसमें बाकी दल्या जो है वो आड़ करते हैं मसाला जो है वो फूपसूरत सा यह रेखिए वेड़ी है और ओयल जो है वो आगया उपर बस टाक्मीन्स के हमारा मसाला अच्छ से कुख हो गए यानि के इसकी जो तरी हमें चाहिए थे बागी है अब इसमें आड़ करेंगे दल्या सोप्ट तो मैं यहां आड़ करेंगे द चाहिए यहां पर चला गए सारब जो स्टॉक है वो यहां पर एड़ करेंगे चिकन स्टॉक बस इसे दम करके कवर करके मैं रखोंगे तब तक के जब तक हमारा दल्या जो थोड़ा सा आगए सॉफ्ट हो जाए और फलफी हो जाए एंड टेंडर हो जाए यूमीन रहा है आई यह देखते हैं इसको दरा तो हलकी आँच पर यह लोगी पर पक रहा है बिलकुल क्योंकि इसने भी पकना है दल्या ने अभी इसकी फॉर्म वैसी की वैसी है तो इसको पकने देते हैं यहा आपको आज की रेसिपी पसंद आईगी तो प्लीज अपना कॉमेंट जरूर तीजेगा और इस रेसिपी को ट्राइ करें बनाएं और मुझे जरूर बताईए का कैसा लगा तो फिर शाला आप सबसे एक नही सुभा में एक नए दिन के आगास के साथ मुलाकात होगी तब त सर्दियों में इसको जरूर ट्राइ करें ताइम तो गो नाव अला हाफिस